नमस्कार दर्शकों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर सपनों के संसार में बहुत-बहुत स्वागत है निक्रों आप सभी पर जीवन में भगवान की कपा बरस्ती रहे और सुखी मिरोग रहे इसे शुव प्राष्णा के साथ दुस्तों आप सभी के सपनों का फन चल दॉस्तों तो दोस्तों उसके पारे में चानते हैं दोस्तों और आपने भी सपने में देखा है नदी गेर दोस्तों यह सपना चलें जानते हैं अगर आपने सपने में नदी को नार्मल रूप से देखा है तो ये आपके जीवन में बेहरी शुब संकीर करता है दोस्तों आपको ये सकारात्मक संकीर देता है अगर आपने सपनी में बहता हुआ पानी देखा है नदी में तो ये आपके चीवन में आपके अनकूल परसितियों को लाने की ओर संकीर दे रहा है अगर आपको दिखाई दिया है कि बह रही है नदी और सांती रूप से और कही थेराओ भी अगर आपको नजर आती है तो कोई ये समस्या चल लई है तो उससे आपको छुटकारा और शांती मिलने की ओर संकीत करता है सपने में अगर आपने मत मैला गंदे पानी को दिखा है तो दोस्तो ये सपना अच्छा नहीं माना जाता है गंदा पानी ये आपको थोड़ी परिशानियों में जाने की ओर संकीत करता है अगर आपने नदी में विलकुल साब पानी देखा है तो दोस्तो ये आपके जीवन में किसी परिशानी को खत्म होने की ओर संकीत देता है अगर आपने सपनी में देखा है नदी की किनारे आप खड़े हैं तो सपनी जोटी सास के अंसार आपके भाग्य जल्वी खुलने वाले हैं जिससे आपके जीवन में आपको सफलता मिलने वाली है सपनी में अगर नदी में डूपते हुए देखा है तो दोस्तों ये सपना आपको थोड़ा सा परिशानियों, नुकसान, चिंता की ओर संकेत दे रहा है तो आप सरतर रहे हैं और अगर ये सपना आपने देखा है तो गाय को रोटी, गुर या मीठा जो भी हो अपने घर में ज बुरी समय से बुरे समय से आपको निकालेगा और आपको चीर दिलाएगा दोस्तों में अगर आपने नदी को पार करते हैं या पार कर रहे हैं तो दोस्तों आपके जो काम कथिमता से भी आगे बढ़ रहे हैं बहुत आसानी से आगे बढ़ेंगे और शुब होगा वहीं द अगर आपको स्वासतस मंदी दिककत है तो आपको मिजाथ मुलनेगी और आपका स्वासतस बहतर अच्छा होगा स्वस्थ होंगे और जो स्वस्थ है तो आगे लंबे समय तक स्वस्थ बने रहेंगे तो ये था स्वप्थ में नभी को देखना उसका शुब परिणाम अगर आप हमारे साथ आगे के भी सब्टों का फल जाना चाहते हैं तो चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करें आइकोन बेल पस करें तो दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार